नमस्कार, स्वाकत है आपका इंडिया न्यूस 28 में ये बात करते हैं मध्यप्रदेश की कोच खास खबरों की रीवा दीवार धहने से दो लोगों की हुई मौत, पुलिस ने शक को कबजे में लेकर पोस्ट माटम के लिए स्चियमेच में रखवाया खबर मध्यप्रदेश के रीवा जिले से है, जहां दीवार धहने से दो लोगों की हुई मौत, पुलिस ने शक को कबजे में लेकर पोस्ट माटम के लिए स्चियमेच में रखवाया जानकारी के मुताबिक बताते चले की ग्राम बैसा के वी रेंदर पांडे उम्र 42 वर्ष और प्यारे लाल रजक ये दोनों घर से बाहर निकले थे ओटो से आये सामान को छज्जा से टकरा के तूटने को देखने के लिए ये दोनों छज्जा को देख रहे थे कि बगल में बनी कच्चे दिवाल का मकान इन दोनों के उपर भरभरा कर गिर गया जिससे इन दोनों की घटनास्थल पर ही मौत हो गई काफी मशक्कत के बाद दिवाल से इन दोनों के शवों को बाहर निकाला गया वही घटनास्थल पर पहुंची पुलिस ने शब को कबजे में लेकर पोस्ट माटम के लिए एसचेमेच में विजवाद दिया वही वीरेंद्र पांडे और प्यारे लाल की मौत की खबर को लेकर क्षेत्र में सन्नाता सा पसरा है रीवा समवाददाता मनोज दिवारी की रिपोर्ट जो बिरेंद्र पांडे हैं, हमारे भतीजे हैं वो निकले है, चाय पी रहतें निकले बाहर देखने के लिए की क्या हो गया शरता हुआ है उसी बस दो देखते हुए जब देखने गये बाहर निकले वो गया बारतालाब चल रही थी कि अचानक फीछे से वो कच्छी दिवाल, पडिवार के ही हैं कमलेज पांडे, उनकी दिवाल है, कच्छे काफी अरसों से कच्छी दिवाल वसकी, वो दिवाल उनके उपर गिर गई, दो लोगों की उसमें एक आटो चालक जिखा, उसके भी मोट लगी हुए है, अब दो उसमें दिवाल में दब के अब लम्रतक हो गए हैं, क्या ना अब था एक का बिरेंद पांडे नाम था, उपर 14 साल, और एक का नाम है त्यारेलाल रजात, दोनों वहीं के निवासी हैं, दोनों वैसा के ही निवासी हैं, और ये रेलबें इंप अब लोगों ने जो साथ में लेके आया थे परिजन उनने बताया कि इनके उपर ग्राम बैसा में कोई बारिश के समय में दिवार गिर चकी है, ये दो लोगों के उपर गिरी थी, तो प्यारेलाल रजाक नाम के उस वेक्ति के मृतियों थोड़ी दिर में ही हो गई, और कु